हम तो दोस्तों welcome back to YouTube channel stock market class के यूट्यूब चैनल पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। Welcome है तो आज के दिन बात करने वाले रिलायंस पावर लिमिटेड के बारे में आप कह सकते हैं आर पावर के ऊपर डिस्कस करेंगे। इस वीडियो के अंदर टोटली सारी इंफॉर्मेशन देखने वाले की आर पावर के रिलेटेड इसकी share price analysis news update chart pattern quarter के रिजल्ट फंडामेंटल रिसर्च और बाकी चीजें तो वीडियो जो है बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है तो वीडियो को जरूर प्लीज एंड देखिए। साथ ही अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि वीडियो के लास्ट में हम पोर्टफोलियो डिस्कस करेंगे और साथ ही में स्टॉक मार्केट पर बेसिक भी डिस्कस करने वाले हैं। बात करो आर्ट पावर की शेयर प्राइस आपको अपनी स्क्रीन के सामने देखने को मिल रही होगी। फाइनेंशियल की अगर बात करते हैं तो फाइनेंशियल के अंदर Reliance power limited formerly Reliance energy generation company है और ये अनिल धीरूभाई अंबानी का देख सकते हैं। ग्रुप की एक कंपनी है जो develop contractor operator and maintenance power project करती हैं। इंडिया और इंटरनेशनल मार्केट के अंदर सी ओ एस के के राजा गोपाल बात करें फाउंड हुई थी नौ हज़ार पचानवे में फाउंड धीरूभाई अंबानी हेडक्वार्टर मुंबई में लगभग 2000 से 1500 के बीच में क्वार्टर के रिजल्ट की बात करें तो रेवेन्यू पॉजिटिव देखने को मिला। बाकी चीजें बहुत ज्यादा नेगेटिव है। दिसंबर में भी नेगेटिव थी, सितंबर क्वार्टर में भी नेगेटिव और जून क्वार्टर पिछले साल का पॉजिटिव देखने को मिला। लेकिन अगर ओवरऑल देखा जाए तो ज़्यादातर नेगेटिव देखने को मिला है स्टॉक के अंदर। लेकिन कंपनी जो है वो लॉन्ग टर्म में भी बहुत ज़्यादा रिस्की और शॉर्ट टर्म में भी तो लेकिन प्रॉफिट ज़्यादा दे सकती है। रेवेन्यू शेयर प्राइस ऊपर जा सकती है तो ये रिस्की स्टॉक हो सकता है। आने वाले वीडियो में आगे बढ़ने से पहले दोस्तों मैं कुछ आपको स्टॉक मार्केट के रिलेटेड बताऊंगा कि स्टॉक मार्केट रिलेटेड अगर आप पहले इन्वेस्ट है तो आपको क्या करना चाहिए, कैसे आपके पोर्टफोलियो एडवांटेज में रहती है, क्या बिगनर्स टैक्स रहने वाले और जो मेरी फेवरेट कंपनीज है अलग अलग सेक्टर की, उन सभी के ऊपर भी बात करते हैं। तो पहले अगर मैं बात कर लो, अगर आपको स्टॉक मार्केट के अंदर आना है तो आपको पहले डीमेट अकाउंट पे ट्रेनिंग अकाउंट और वो भी ऑनलाइन ब्रोकर के साथ खुलवाना पड़ेगा आपको, और वो भी आपके बैंक अकाउंट के साथ लिंक होगा और बात कर ली जाएगी। क्या एक एडवांटेज स्टॉक्स जो ले सकते हम जिससे आपकी जो स्टॉक है उसमें कम से कम लॉस हो तो एक राइट इन्वेस्टमेंट आपको बाय करना चाहिए और इंडिविजुअली स्टॉक की जगह ज़्यादातर स्टॉक्स पे जा सकते हैं और अपनी जो पोर्टफोलियो को डाइवर्सिफाइड करना चाहिए। आपको एक अलग अलग कैटेगरी के स्टॉक लेना चाहिए, आपको प्रीपेयर होना चाहिए, आपके पास लॉस हो सकता है ये होने वाले टाइम में और आपको लॉन्ग टर्म पोर्टफोलियो ज़्यादातर स्टॉक करनी चाहिए, शॉर्ट टर्म ट्रेनिंग को अवॉइड करना चाहिए। अब बात करूंगा मेरी कुछ फेवरेट सेक्टर की कंपनी, उनके बारे में भी अगर हम ओवरऑल देख ले तो बात कर लीजिए। मेरे ओवरऑल फैक्ट्री कंपनी जैसे मैं फाइनेंस सेक्टर में बजाज फाइनेंस सर्विस लिमिटेड को ज़्यादा इंपॉर्टेंस देता हूं। IT sector से बात करूं तो को फ्रिज और इन्फोसिस लिमिटेड को देता हूं और फूड सर्विस या फौजी सर्विस से मैं जो ब्लैंड फूड को ज़्यादा इंपॉर्टेंस देता हूं। लॉन्ग टर्म सेक्टर के हिसाब से तो ये कुछ मेरी एडवांटेज थी, स्टॉक मार्केट की टिप्स थी या कुछ भी मान सकते हैं।
बाकी अगर आप सभी जानते हैं इन्वेस्टमेंट चार टाइप की होती है, शीर्ष प्रॉपर्टी, कैश फिक्स इंटरेस्ट और बाकी इन्वेस्टमेंट, जिससे मैंने आपको सक्सेसफुली बता चुका हूँ। ये मेरी कोई सक्सेस टिप्स हैं जिन्होंने मैंने भी उनको फॉलो करके एक अच्छा खासा बिजनेस से अब इंटरमीडिएट तक जा सकता हूं। तो वीडियो में यहां तक की रखता हूं और आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ में बेल आइकॉन दो।